सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियोस को देखने के लिए हेलो एंड वेलकम टू लवनीश्चर की क्लास आज की ये शिक्षा निदेशाले राष्टे राज़ानिक्षेत दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 32 जो की कक्षा साथवी के विध्यारतियों के लिए है यह ली गई है विज्ञान विशे से और आज इसमें हम पुन्रवृत्ती कर रहे हैं पार्थ पादपों में पोशन की तो इस पार्थ में हम पहला टॉपिक पोशन के प्रकार लेंगे और उसकी पुन्रवृत्ती यानि के रिवीजन करेंगे तो जैसा कि आपको मालूम है हलाकि यह पार्थ हमने पहले वर्कशीट में कर लिया समझ लिया है क्योंकि अब हमारे एक्जाम निकट ही है जल्दी होने वाले हैं तो उसके लिए हमें रिवीजन करनी भी जरूरी है तो हमने जितने पार्थ सीक लिए अब हम उनकी रिवीजन यानि की पुन्रवृत्ती कर रहे हैं तो चलिए बिना समय गवाय शुरुवात करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं पोशन के प्रकार तो करना क्या है कि निमलिखित प्रतेक प्रशन में सही विकल्प का चैन कीजिए यहाँ पर कुछ प्रशन दिये गए हैं जिसमें कई विकल्प आपको दे रखे हैं उन विकल्पों में सही विकल्प का चैन करके अपने उत्तर को आपको लिखना है तो देखते हैं कि पहला प्रशन क्या है पहला प्रशन है कि भोजन सभी जीवित जीवों के लिए अवशक है क्योंकि यह है उन्हें डैश प्रदान करता है क्या प्रदान करता है भोजन सभी जीवित जीवों के लिए अवशक है तो वो हमें क्या देता है? उर्जा देता है, आवास देता है, वस्त्र देता है या पहचान देता है तो बताईए क्या वो हमें देता है? तो सही उत्तर है, वो हमें देता है उर्जा क्योंकि भोजन सभी जीवित जीवों को क्या देता है? उर्जा देता है फिर इसके बाद दूसरा प्रशन है कि भोजन के घटक जो शरीर के लिए आवशक है उन्हें कहते हैं क्या कहते हैं भोजन के घटक जो मारे शरीर के लिए जरूरी है उन्हें क्या कहते हैं रंजक, उर्जा, पोशक या लाइकेन तो इसका सही उत्तर है उन्हें हम कहते हैं पोशक तत्व क्या कहते हैं? पोशक तत्व फिर तीसरा प्रश्ण है कि अपना भोजन तयार करने के लिए पोधो द्वारा उप्योग किया जाने वाला कच्चा माल कौन सा है? यानि भोजन जो तयार करते हैं पोधे, उसके लिए वो क्या-क्या चीजों का प्रियोग करते हैं? जल, खनेज, कार्बन डायकसाइड या उप्रोक्त सभी तो आप याद कीजिए क्या-क्या वो अपना भोजन बनाने के लिए प्रियोग करते हैं, पोधे तो इसका सही उत्तर है, उप्रोक्त सभी क्योंकि भोजन बनाने में जल भी चाहिए होता है, खनेज भी जो की वो मिट्टी से लेते हैं और कार्बन डाय अक्साइड भी इसलिए उप्रोक्त सभी सही उत्तर है फिर चौथा प्रश्ण है मिलान कीजिए आपको इस्तम एक के शब्दों को सही उत्तर जो की इस्तम दों में है उनके साथ मिलान करना है तो देखते हैं कैसे, देखिए सबसे पहले लिखा है विशम पोशी विशम पोशी को किसके साथ मिलाएंगे विशम पोशी, दूसरों द्वारा तयार भोजन लेना जो विशम पोशी होते हैं वो दूसरों के द्वारा तयार किये गए भोजन को, एब्जॉर्फ करते हैं अब शोशित करते हैं, फिर दूसरा है कार्बो हाइडरेट, कार्बो हाइडरेट को किस से मिलाएंगे, उर्जा प्राप्ति से, कार्बो हाइडरेट क्या है, उर्जा प्राप्ति भोजन है, फिर इसके बाद है स्वपोशी, नाम से समझ में आता है स्वपोशी, जो कि स्वयम हम अपना भोजन तयार करते हैं, तो इसको मिलाएंगे D के साथ स्वैम भोजन तयार करना, फिर इसके बाद है चौथा पोशन, पोशन का मतलब किस से मिलाएंगे पोशन को हम, भोजन ग्रहन करने की विधी को पोशन कहते हैं, क्योंकि हर एक का पोशन का तरीका अलग होता है, पौधों में पोशन अलग तरीके से होता है, जीवों में जो जानवर है जनतु है उनका पोशन अलग और मानवों का पोशन अलग तरीके से होता है, तो इसलिए भोजन ग्रहन करने की विदी को पोशन कहते हैं, और विटामेन बिमारियों से शरीर की सुरक्षा, तो विटामे प्रोटीन वसा विटामिन तता खनिच भोजन के घटक हैं और इन्हें पोशक कहते हैं पोशक पदार्थ क्या करते हैं सजीवों की शारीरिक संग्रचना वृद्धी तता शतीगरस्त भागों के रख रखाव के लिए समर्थ बनाते हैं और यह विभिन जैव प्रक्रमों के ल उसके लिए उर्जा भी प्रदान करते हैं अब आपको कौन सा प्रशन का उत्तर देना है कि पोशक पदार्थों के कोई दो कारे लिखी तो देखिए दो कारे कौन से हो गए पोशक पदार्थ सजीवों की शारीरिक संग्रचना वृद्धी तता शतीगरस्त भागों के रख विखार करने हैं और याद करने हैं तो ये तो थी आज की वर्कशीट अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हूँ तो इस चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बहुत जादा शेयर भी कीजिए और हाँ मेरे आसानी से वर्क्षीट को समझते रहें लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ओनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहें और अगर आपको कोरोना वाइरस को हराना है तो मास्क अवश्या लगाईए और जब भी संभव हो जब भी उपलब्द हो इसका टीका क करन अवश्या कराएं क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद